हेलो फ्रेंड, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसी दवाइयाँ बताएंगे, ऐसी चीज़ें बताएंगे, ऐसी जड़ी बूटियाँ बताएंगे कि जो कि आपको बहुत मर्दों के लिए बहुत ही अच्छी कारगर और बहुत ही अच्छी लाभदायक चीज़ें हैं, जो कि बहुत से लोगों को ऐसा रहता है कि उनका sperm count कम हो गया है और वीर्य उनका जो है बहुत पतला हो जाता है, तो जो है उनको आगे चल के बहुत दिक्कत होती है, शारीरिक क्षमता उनकी कमज़ोर हो जाती है, पूरी शारीरिक जो है स्फूर्ति जो रहती है वो एकदम कम हो जाती है, ढीलापन हो जाता है। और बहुत से लोगों को देखो रात में नाइट फॉल्ट हो जाता है और जो है ऐसा स्थिति बहुत होती है। तो इस चीज़ें में इस चीज़ों के बारे में आज आपको हम बताने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहिएगा। और जो है उसके बाद अगर वीडियो पे आप हमारे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए बात करते हैं कि आम ज़िंदगी में आज देखे होंगे कि आप आज खान पान और हमारे जो प्रवेश की वजह से जो है हमारी शारीरिक क्षमता जो है धीरे धीरे कम होती जा रही है। इसका मेन कारण है कि जो हमारी हम सही तरीके से पोषिक पोषण तत्व जो है जो है नहीं ले पा रहे हैं, तो उस उसी के कारण जो है हमारी शारीरिक कमजोरी हो जाती है। और दूसरा होता है कि हम अपने कारण ही जो है हम अपने शरीर को जो है एकदम से कमज़ोर बनाते हैं, क्योंकि बहुत सारे नवयुवक जो हैं हस्तमैथुन करते हैं, तो हस्तमैथुन करने से उनकी जो शारीरिक क्षमता जो है धीरे धीरे कम हो जाती है, जो है वीर्य एकदम पतला होता जाता है और उनको नाइट फॉल्ट ऐसी बहुत सारी जो है ढीलापन ऐसी सारी बहुत सारी डिसीज उनको प्रॉब्लम देती शुरू हो जाती हैं। तो उन सब चीज़ों में आपको क्या करना है, उस सब चीज़ों में आपको बहुत आसानी से हम आपको बता रहे हैं कि उन उनको अच्छा करने के लिए, उनको ठीक करने के लिए जो है वो आपको कैसे उपयोग करना है, क्या दवाइयों का उपयोग करना है या जड़ी बूटियों के या होम रेमेडी कुछ भी, तो पूरा वीडियो देखती देखिएगा आप, तो उसमें आपको सही समझ में आ जाएगा और उसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, आपको बहुत बड़ी आसानी से जो है आपको कोई भी ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत नहीं। इसमें आप एक काम करिए, अगर आपको ऐसी कोई दिक्कत हो रही है, आपकी समझो कि वीर्य स्खलन में दिक्कत है, मतलब कि आपका वीर्य पतला हो रहा है, आपको कमज़ोरी महसूस हो रही है, आप आपकी पौरुषता कम लग रही है, आपको कोई भी आप डिस्चार्ज जल्दी होते हैं, ऐसा ऐसा कोई भी स्थिति है तो आप नाइट फॉल्ट है, ऐसा कोई स्थिति है तो आप उसमें काम कीजिए। सबसे अच्छा कारगर होती है कि आप जो है छोटी इलायची ले लीजिए और छोटी इलायची के जो है आप जो है उसको दो इलायची रात को जो है दूध ले लीजिए, दूध में दो इलायची और उसमें जो है इलायची को दो इलायची पीस के और दूध में डाल के उसको खौला लीजिए। अगर आपको जो है कहीं पंसारी दुकान से जो है आपको मिश्री मिल जाती है, वो भी धागे वाली मिश्री अगर मिल जाती है तो उसका उपयोग करिए। उसको उपयोग करके उसको उसी में डाल दीजिए। जब खौलता रहे दूध, खूब खौल जाए, जैसे कि समझो कि दूध एकदम खौल गया तो उसको उसके बाद उसको रख दीजिए कहीं घर में ले जाके, जहाँ पे कि वो जो है रूम टेम्परेचर हो जाए, और रात को सोने से पहले जो है उसको पी लीजिए। और उसके बाद देखिएगा कि आप पंद्रह दिन के अंदर आपके शरीर में जो ऊर्जा मिलेगी, जो ताकत मिलेगी, और जो ऐसी स्थितियाँ रहती हैं जो आपको लगता कि हमारी शारीरिक कमजोरी हो गई है, वीर्य पतला गाढ़ा गाढ़ा नहीं हो रहा, बहुत पतला है, और आपको बच्चे होने में दिक्कत हो रही है, या ऐसे कोई भी दिक्कत है, समझो कि आपको सेक्सुअल प्रॉब्लम कोई भी दिक्कत है, तो उसमें जो है आपको ये चीज़ें बड़ी आसानी से आपको बहुत फ़ायदा करेगी। और दूसरी है, आप आप बादाम ले लीजिए, रात को भिगो दीजिए और उसके बाद उसको बादाम को सुबह जो है घिस कर दूध में पीजिए, तो उससे आपको हंड्रेड परसेंट आपको हम बता रहे हैं आपको फ़ायदा मिलेगा जो है। और तीसरी है, आप जो है उसका जो है एक अदरक ले लीजिए जो है, और उसको जो है अदरक को पीस के जो है अदरक का रस एक चम्मच ले लीजिए और उसको सुबह अगर सुबह सुबह जो है उसका सेवन करते हैं या रात को सेवन करते हैं अदरक के रस का भी, तो वो भी बहुत ताकतवर होता है। तो ऐसी ऐसी जड़ी बूटियाँ जो आपके घर में बड़ी आसानी से मिल जाएगी। और दूध का तो सेवन ज़रूर कीजिए, अगर दूध है आपके घर में तो दूध का सेवन कीजिए। अगर दूध का आप सेवन करेंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। तो ये सब आपको बड़ी आसानी से आपके घर में मिल जाएगी। इसका अगर उपयोग आप करते हैं तो आपको जो है ऐसी स्थिति में आपको बहुत फ़ायदा करेगा। और अगर जो जो भी हमारे नवयुवक हैं हस्त मैथुन करते हैं तो उनको यही सलाह देंगे हस्त मैथुन ना कीजिए, ये काफ़ी हानिकारक होता है और आपके शरीर को कमज़ोर बना देता है। और अगर ये दवाइयों का आप अब जैसे कि ये जो हमने आपको बताया ऐसा उपयोग अगर आप घरेलू उपयोग करते हैं तो आपको शारीरिक जो है क्षमता जो है बढ़ जाएगी और आपको स्फूर्ति मिलेगी, आपको ताकत आएगा। और जो भी आप उसकी जो है मनोस्थिति दौर्बल्य एकदम कम हो गई थी वो एकदम बढ़ जाएगी, आप स्ट्रांग रहेंगे, आप एकदम समझ लो कि आपको इतनी ताकत रहेगी कि आप खुद महसूस करेंगे कि हाँ अब हमारे शरीर में जो है ताकत भरपूर हो गई है। तो जो हमने बताया इसका प्रयोग कीजिए आप, अगर आपको फ़ायदा हो ज़रूर कमेंट करके बताइए, फ़ायदा हंड्रेड परसेंट होगा अगर आप रेगुलर करते हैं। आप अगर एक दिन किए दस दिन नहीं करोगे, बोलोगे फ़ायदा नहीं हो तो भाई हम उसकी गारंटी नहीं ले सकते। अगर आप रेगुलर कर रहे हो तो आपको हम बता रहे हैं कि आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो ऐसी ऐसी जो दवाइयाँ हैं, ऐसी जो मेडिसिन है, जो आयुर्वेदिक घरेलू उपाय हैं, तो आप उसको ज़रूर कीजिए। अगर आपको ऐसा दिक्कत है तो आपको पूरा भरपूर जो है लाभ मिलेगा।
जो है इसका उपयोग आप चाहे सुबह कर सकते हो चाहे शाम कर सकते हो। अगर हमने जो बताया दूध वाला तो आपको दूध को जो दूध के साथ इलायची मिला के पीना हो तो रात को ही करना है। बाकी जो है आप अदरक का सुबह सुबह कर लीजिए, वो भी दिक्कत नहीं है जो है। और ये इसका जो है आपको क्या कहते हैं कि बादाम को घिस के रात को भिगो दीजिए, बादाम दो बादाम चार बादाम जैसे आप खा सकते हैं, और उसको घिस के जो है दूध में मिला के पीजिए जो है, इससे आपको काफ़ी स्ट्रांग फील होगा और आपकी जो स्फूर्ति बढ़ जाएगी और वीर्य गाढ़ा ज़रूर होगा। बहुत ही लाभदायक है और बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट होता है जो बादाम में, जो कि आपको आपके शरीर को बहुत भरपूर क्षमता में ताकत देती है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, ज़रूर कीजिए। और जो है ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर करके अपने फैमिली और और भी दोस्तों को बताइए, जिनको अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो उनको ज़रूर शेयर कीजिए और सजेस्ट कीजिए कि जो है दवाइयों से अच्छी ये अपनी घरेलू उपाय है। आप घरेलू उपाय करके एक बार देखिए, आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। और हमारे चैनल पे बने रहिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।